नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो बनाया है नवरात्रों को ध्यान में रखते हुए। जैसे कि आप सब जानते हैं कि नवरात्रे शुरू होने वाले हैं, तो नवरात्रि में आपको कैसी डाइट फॉलो करनी चाहिए ये आप ज़रूर देखिए। अगर आप सामान्य वजन के हैं या सामान्य से कम वजन के हैं तो आपको क्या-क्या खाना चाहिए। जिन लोगों का वजन कम है या जिनका वजन सामान्य है, ऐसे लोग व्रत के दौरान अपनी सेहत बनाए रखने के लिए खान-पान में केला, अंगूर, उबले हुए आलू, शकरकंदी, मीठी लस्सी, बनाना शेक, मैंगो शेक, चीकू शेक, सीताफल शेक, काजू शेक, साबूदाने की खिचड़ी, नींबू का शरबत, राजगिरे का लड्डू, ड्राई फ्रूट्स, बर्फ़ी, अंजीर का बादाम, चिप्स जैसी खाद्य पदार्थ खाएं, साथ ही साधारण चाय लें। दूसरी चीज़ आती है कि वजन कम करने के लिए कौन-कौन से खाद्य पदार्थ खाने चाहिए। जिन लोगों का वजन ज़्यादा है और Navratri के दौरान अपना वजन कम करना चाहते हैं, ऐसे लोग खान-पान में पलता मट्ठा नमक शक्कर रहित, नींबू पानी नमक शक्कर रहित लें। वही फल सब्जियों में संतरा, पाइनएप्पल, पपीता, तरबूज, खरबूजा, खीरा, गाजर खाएं। मलाई रहित दूध बिना शक्कर के पिएं। दूध के साथ राजगिरा भगर का चावल व दही ले सकते हैं। चाय में ग्रीन टी पिएं। तीसरी चीज़ आती है आहार में पोषक तत्वों का होना क्यों ज़रूरी है। नवरात्र आहार में तमाम तरह के पोषक तत्वों का होना बहुत ज़रूरी है। आहार में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट्स, विटामिन और मिनरल होना बहुत ज़रूरी है। फल सब्जियों में केला, सेब, मौसमी, खीरा, लौकी आदि लें। हर दो से तीन घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहें। दिन में चाय की मात्रा ज़्यादा ना लें, दो से तीन कप चाय ही लें और चाय खाली पेट ना पिएं, साथ में कुछ ना कुछ ज़रूर खाएं। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। पानी के अलावा लिक्विड में आप नारियल पानी, लस्सी, जूस आदि का सेवन कर सकते हैं। Thank you for watching the video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।